दोस्तों, पहला सेंटेंस है आर यू टायर्ड आप थक गए हो क्या? आर यू टायर्ड आप थक गए हो क्या? Let us go let's go आओ चले या फिर चलो चले। Let's go दोस्तों, अगला सेंटेंस है I will pay इसका मतलब होता है मैं पैसे दूंगा। I will pay मैं पैसे दूंगा। Welcome आपका स्वागत है। Welcome आपका स्वागत है। Have it यह लो। Have it यह लो। गॉट it समझे कि नहीं? गॉट it समझे कि नहीं? ड्यू टू के कारण। ड्यू टू के कारण। और दोस्तों हम बोल सकते हैं because of, उसका भी मतलब होता है के कारण। नेक्स्ट इज प्रोबेबली शायद। प्रोबेबली शायद। सो डिलाइटफुल कितना शानदार है। सो डिलाइटफुल कितना शानदार है या फिर बहुत शानदार हैं। बिवेयर खबरदार। बिवेयर खबरदार या फिर सावधान। अगला है एनीथिंग मोर और कुछ। एनीथिंग मोर और कुछ। ऑल राइट ठीक है। ऑल राइट ठीक है। Have fun मौज करो। Have fun मौज करो। आई फॉरगॉट मैं भूल गया। आई फॉरगॉट मैं भूल गया। परफेक्ट उत्तम या फिर सही। परफेक्ट उत्तम या फिर एकदम सही। एक्सक्यूज मी माफ कीजिएगा या फिर मुझे माफ कीजिएगा। एक्सक्यूज मी। वंस अगेन एक बार और। वंस अगेन एक बार और।
Let me out, मुझे बाहर जाने दो। Let me out, मुझे बाहर जाने दो। Who knows, किसे मालूम है। Who knows, किसे मालूम है। Follow him, उसका पीछा करो। Follow him, उसका पीछा करो। I will attend, मैं आऊँगा। I will attend, मैं आऊँगा। और दोस्तों आज का लास्ट सेंटेंस है सी यू अगेन, दोबारा मिलेंगे। सी यू अगेन, दोबारा मिलेंगे। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और अगर आप spoken english सीख रहे हो और मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आने वाले नए वीडियोस भी आप देख सको। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।